नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Indian Railway Finance Corporation Limited. ये स्टॉक 188 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 5.91% का अप मूव दिया था। इस स्टॉक को हम IRFC के नाम से जानते हैं। मार्केट कैप है इसकी two lakh forty six thousand sixteen crore की। प्रमोटर होल्डिंग 86.40% है। बुक वैल्यू 37.60 है। dividend yield इसकी 0.80% है एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, आप देख सकते हैं। <clears throat> एंड माफ़ी चाहती हूँ, मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब है, अ, क्योंकि तबीयत ठीक, थोड़ी सी ठीक नहीं है, तो प्लीज़ बेयर विद मी। अ, अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 50 एंड 200 DMA से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो जो है 5 इयर्स के टाइम स्पैन पे मीडियन से काफ़ी ऊपर है। अ, 1 मंथ के टाइम स्पैन पे देख लेते हैं तो भी मीडियन से थोड़ी सी ऊपर है। थोड़ा सा कॉन्शियस होकर चलें, बट मुझे लगता नहीं है कि अभी इतने ज़्यादा कंसर्न की बात है, बट फिर भी कॉन्शियस होकर चलना ज़्यादा सही रहेगा। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे 100 पे इंटैक्ट है and revenue quarter on quarter decrease हुआ था, बट होपफुली जल्दी ही ये रिकवर कर जाएगा। काफ़ी अच्छी कंपनी है। सो, अभी आ गए हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, सबसे पहले तो बॉलिंजर बैंड की तरफ नज़र डालते हैं तो बॉलिंजर बैंड काफ़ी ज़्यादा नैरो हो चुका था एंड हमारी जो लास्ट एनालिसिस है उसमें भी हमने बात करी थी कि ये ब्रेकआउट के बहुत पास है एंड वॉल्यूम के ऊपर ज़रूर ध्यान दें। तो वॉल्यूम आज आया है 224 मिलियन का, <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, अ, 224 मिलियन का आया है, मतलब 23 करोड़ के आसपास का वॉल्यूम आया है, जो कि बिल्कुल भी छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। एंड पहले जो वॉल्यूम था वो 35 मिलियन का था, 35 मिलियन से, अ, 224 मिलियन का हुआ है, बहुत बड़ी बात है। एंड हमारे जो टारगेट थे वो हम कहीं ना कहीं अचीव कर चुके हैं। एंड, uh, आज इसने दिया है हमें, अ, 5.91% का अप मूव, बट, uh, इसकी जो रेजिस्टेंस है वो ये ब्रेक नहीं कर पाया। एंड ये हम पहले स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेके चले हुए थे कि यहाँ पे इसको हिकअप आ सकता है एंड कहीं ना कहीं वो हिकअप हमें देखने को भी मिला है। यहाँ पे ऊपर जाने की इसने कोशिश करी, ऊपर से तो रिजेक्शन मिल गई, बट यहाँ से भी ये जो, अ, रेजिस्टेंस है इसकी 189 की, 100, अ, जस्ट अ सेकेंड, यस, 189 की जो रेजिस्टेंस है उस पर इसको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली, अ, थोड़ा सा रिजेक्शन मिला है। एंड वैसे भी हमने बात करी थी कि ये जो थर्ड और फोर्थ जून की ये कैंडल है इसको हम कंसीडर तो ज़रूर करेंगे, बट थोड़ा सा पिक्चर से निकाल के चलेंगे क्योंकि ये इसकी हाई के रेजिस्टेंस हम कंसीडर करेंगे एंड हाई के रेजिस्टेंस पे इसको थोड़ा सा हिकअप मिलेगा और वो मिलना ज़रूरी भी है क्योंकि हाई के रेजिस्टेंस पे ऑफकोर्स होता ही है। तो यहाँ पे पहले तो इसको डिसेबल करते हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ देखने को मिली है एंड, uh, यहाँ पे हो सकता है कि अगर वॉल्यूम जितना आया है, अगर मंडे को भी इतना वॉल्यूम रहता है तो, तो इस स्टॉक को कोई दिक्कत नहीं होगी, बड़े आराम से निकल जाएगा। एंड हमारे जो पुराने टारगेट थे उनको हमें अब रिवाइज़ करना पड़ेगा थोड़ा सा।
बट जिस तरीके से आरएसआई निकली है एंड एवरीथिंग, मुझे लगता है थोड़ा सा टेस्ट करने ये आ सकती है, तो उस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख के चले। वॉल्यूम के ऊपर बहुत चीज़ें डिपेंड करती हैं, तो वॉल्यूम के ऊपर खास ध्यान रखें। फर्स्ट हाफ में यूजली पता चल जाता है किस तरीके को वॉल्यूम आ रहा है एंड क्या हो रहा है। तो ये तो साथ के साथ आरवीएनएल भी बहुत ज़्यादा जंप किया है आज, एंड उसी के साथ साथ इसमें भी मूव देखने को मिले हैं, क्योंकि जैसे मैंने पहले बोला कि ये फाइनेंस का स्टॉक है तो ये दादाजी हैं बेसिकली। अगर किसी भी आरवीएनएल, इरकॉन या रेलटेल या कोई भी कंपनी है जिनको फ़ायदा होता है तो इसको फ़ायदा होगा ही होगा। एंड जिस तरीके का मूव मिल रहा है तो ये सिर्फ जो भी प्राइस बैंड होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ये प्राइस बैंड है ट्वेंटी परसेंट का, तो ट्वेंटी परसेंट ये ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा मुझे चीज़ें जो है, मैं ये नहीं बोल रही कि ये पक्का होने वाला है, बट मुझे चीज़ें थोड़ी सी ये लग रही हैं कि आरवीएनएल एंड बाकी सारे स्टॉक जिस तरीके से निकल रहे हैं एंड जिस तरीके से लोगों ने रेलवे एंड बाकी सारे स्टॉक्स में अपनी जगह बनाई हुई है एंड बाकी सारी चीज़ें हैं, तो आपका प्रॉफिट खाने के लिए बहुत सारे लोग बैठे हैं। तो उस चीज़ पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। आप इन्वेस्टमेंट और बाकी सारी अपनी जो चीज़ें हैं उसी तरीके से लगाइएगा जितना आप बियर कर सकते हो। जिस तरीके से शॉर्ट टर्म के लिए अगर लगा रहे हैं तो पूरी इन्वेस्टमेंट लेके ना चलिएगा, थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा कॉन्शियस होकर चलिएगा, कॉन्शियस डिसीजन लिए लीजिएगा, क्योंकि थोड़ी सी चीज़ें कई बार डिफिकल्ट हो जाती हैं। तो जब पता होता है कि सारे लोग बुलिश हैं, बुलिश हैं, बुलिश हैं, तो साथ के साथ ये भी तो पता होता है, उसको भी तो पता होता है जिसने शॉर्ट करना होता है कि सारे लोग बुलिश हैं। तो जिसके पास नहीं होता है, हमारे से, हम तो बहुत छोटे-छोटे मछलियां हैं एक सागर की, तो बड़े लोग बैठे हुए हैं प्रॉफिट खाने के लिए, तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो एनीवेज अभी चलते हैं बैक टू द टॉपिक. तो यहाँ पे हमें ब्रेकआउट ज़रूर मिला है। ब्रेकआउट के बाद यहाँ अभी के लिए फ्रेश एंट्री की बात करूँ तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बाई का ज़रूर बनता है, बट मैं ये बोलूँगी कि थोड़ा सा इस रेजिस्टेंस के ऊपर अगर इस स्टॉक को जाने दें और छोटा मूव अगर मिले और इस रेजिस्टेंस के ऊपर ये सस्टेन कर जाए तो बहुत अच्छी बात होगी। तो कंफर्मेशन कैंडल का अगर वेट करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री के लिए तो ठीक है, लॉन्गर रन के लिए मुझे लगता है कि ठीक हो सकता है ये, बट वॉल्यूम को बहुत ध्यान से देख के चलिएगा। अगर वॉल्यूम काफ़ी अच्छा आता है तो आप मूव इसमें ले सकते हैं। स्टॉप लॉस अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग लेके चलिएगा। अभी के लिए मुझे लगता है कि ये वाला जो 185 का जो ये है रेजिस्टेंस थी, मुझे लगता है ये सपोर्ट बन सकता है। 185 से ज़्यादा अच्छा मुझे लगता है 183 का रहेगा, ये थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे लग रहा है। तो 183 का अभी सपोर्ट जो है मेरे को लगता है अगर नीचे भी आए तो यहाँ से रिवर्सल मुझे लगता है संभावना ज़्यादा है यहाँ से। और दूसरा ये यहाँ से रेंज शिफ्ट करके गया है तो मुझे लगता है आरएसआई टेस्ट करने ज़रूर आ सकता है, तो उस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आज वैसे थोड़ा सा देखा भी गया है मूव में, सेवन कुछ परसेंट के आसपास ये आया था एंड उसके बाद थोड़ा सा नीचे गया है, तो सिक्स परसेंट के आसपास का हमें मूव मिला था, तो उसके ऊपर ही गया था, सेवन से ऊपर ही गया था। तो अभी के लिए टारगेट हम लेके चलेंगे <clears throat> एक्सक्यूज़ मी तो अभी टारगेट हम लेके चलेंगे एंड टारगेट जो है मुझे लगता है कि थोड़ा सा यहाँ पे हिकअप इसको ये थोड़ा सा क्रॉल कर सकता है तो उसकी संभावना को मैं साथ में लेके चलूँगी। एंड मुझे लगता है कि नाइनटीन्थ तक ये टारगेट लेके चली हूँ मैं 200 तक ये ट्रेड करता हुआ मुझे लगता है दिख सकता है, जो कि ट्वेल्थ वैसे अगला ट्रेडिंग वीक है, दो ट्रेडिंग वीक का मैं टारगेट लेके चली हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी दुविधाजनक लग रही हैं। मुझे नहीं पता क्यों जस्ट जस्ट फीलिंग और समथिंग बट थोड़ा सा आप इसको ध्यान में रख के चलिएगा। जस्ट मेरी एनालिसिस है, मुझे नहीं पता ये होगा कि नहीं होगा, जस्ट मेरी एनालिसिस है तो थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा इस चीज़ को। यहाँ पे वीकली कैंडल की बात करें तो weekly candle definitely stock buyers के हाथ में है यहाँ पे एंड काफ़ी अच्छा यहाँ पे सपोर्ट भी बना हुआ है। 173 का यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना है। 173 की जगह मैं ये बोलूँगी 171 का यहाँ पे स्ट्रांगली रिवर्सल हमें जहाँ से मिलता है 171 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है। एंड अभी ये जो हम लेके चले हैं 183 का मुझे लगता है कि ये सपोर्ट बना हुआ है। तो <clears throat> स्टॉक वैसे बायर्स के हाथ में है एंड कुछ ऐसा ड्रास्टिक न्यूज़ नहीं आती है या किसी कंपनी को लेकर ऐसी न्यूज़ नहीं आती है, कुछ नहीं होता है, तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छे से ये चीज़ें निकल सकती हैं। ठीक है, आरएसआई जो है हमारी 70.49 पे है वीकली, काफ़ी ज़्यादा हेडरूम है आरएसआई के पास, जा सकता है बहुत अच्छे तरीके से, वॉल्यूम के ऊपर चीज़ें बहुत डिपेंड करती हैं। अभी के लिए चलते हैं वीकली चार्ट पे, सॉरी डेली चार्ट पे। डेली चार्ट पे आरएसआई 67.32 पे है, टेस्ट करने आ सकती है। अभी चलते हैं बीएसई पे। बीएसई पे देखिए प्राइस बैंड 20% का है एंड uh, यहाँ पे जो न्यूज़ है कोई ऐसा है नहीं जो इसके प्राइस के यहाँ पे डाउन मूव में किसी तरीके की मदद करेगी, तो उसके ऊपर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। न्यूज़ कोई आती है, कोई अच्छी न्यूज़ आ जाती है, क्योंकि वीकेंड है, टू डेज़ है, अगर कोई अच्छी न्यूज़ आ जाती है तो बहुत अच्छी बात होगी, और अगर नहीं आती है तो वॉल्यूम को बहुत, वॉल्यूम इज़ मस्ट, प्राइस को मैनिपुलेट किया जा सकता है, वॉल्यूम को नहीं किया जा सकता मैनिपुलेट। एंड अभी के लिए देखें तो यहाँ पे बुलिश पैटर्न ज़रूर बन रहा है। यहाँ पे हमें एक हैमर सा बनता हुआ दिखाई दिया, हैमर, यस हैमर बना यहाँ पे, <clears throat> रिवर्सल कैंडल बोल सकते हैं इसको। उसके बाद हमें एक बुलिश कैंडल मिली, उसके बाद फिर से हमें थोड़ा सा यहाँ पे आ, कुछ ऐसा ही इन्वर्टेड हैमर सा बनता हुआ दिखाई दिया। हैमर भी नहीं बोल सकते इसको क्योंकि इसकी बॉडी इतनी थिक नहीं है, बट जो भी है रिवर्सल हमें ज़रूर मिला एंड आज हमें काफ़ी बुलिश कैंडल मिली है, तो संभावना तो इसकी बहुत है जाने की, बट जस्ट हिकअप के लिए तैयारी भी रखिएगा, हो सकता है कि कुछ ऐसा देखने को मिले। ठीक है, बाकी सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस के लिए जानिए, समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।